बिश्कार दोस्तों, I am अंत्रवप्रसाद मेना from Tannis coaching class Friends, आज में आपके लिए कुछ English के T से related उच्चारण लेकर आया हूँ जिसमें अकसर बच्चे लगतियां करते हैं तो यहाँ पर थ्री टाइप से इसके pronunciation होगे there are three types of pronunciation of T T T is pronounced like in the T and also it is pronounced like in the Ch and thirdly it is also pronounced like in the T तो T के तरीके से उच्चारण होते हैं first T का उच्चारण और T का उच्चारण तो इन तीनों तरीके उच्चारण के बारे में आपको बताऊंगा कब इनसा उच्चारण होता है ज्यादतर बच्चों को English pronunciation में और जाती है तो इस टी खासका टी वाले pronunciation तो इससे related में आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों और आसा करता हूं कि यदि यह आपको पसंद आता है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लेंगे और यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया है तो उसे सब्स्ट्राइब भी कर लेगी इससे हमारे द्वाला बनाए जाने वाले पत्ते वीडियो को नोटिक्रेशन आप तक पहले जो दोस्तों बिना देठ के हुए आप मैं ऐसे सुरू पर्ना चाहूँगा प्रॉनशियेशन वोग ठी फ्यात सब्स्ट्रीका उच्च्चारन तीका उच्च्चारन तीका रहे ट्यका उच्च्च्च्च्चण हस्ता हुता है जैसे TEST T का उच्चरन टा होता है यसे TEST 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 TOAST TOAST TIME TIME TIRE TIRE TRUE TRUE TELL TELL FAST FAST REST REST FAT FAT MATER MATER Lेकिन कुछ सब्दों में T का उच्चरन SH और चाब ही होता है सब्द के अंत में आने वाले TION TI O US TI AL वगेरह के T का उच्चारन SHा होता है मतलब दोस्टों यदी TI O N TI O US TI AL वाले D का उच्चारन पिरमुक्टा से SHा होता है T का उच्चारन पिरमुक्टा से T U R E के T का होता है मतलब दोस्तों यदी किसी वर्ड में T U R E आता है तो T का उच्चारन च्चार होता है इसके अलाबा भी कुछ सब्दों में T का उच्चारन च्चारन होता है तो हम देखते हैं दोस्तों उच्चारन फरस्ट T का च्च A C T U A L Actual Actual M U T U A L Mutual C A P T U R E Capture C A P T U R E Capture C U L T U R E Culture D E P A R T U R E Departure E X P A N D I T U R E Expenditure Expenditure F E A T U R E Feature Feature F A R T U R E Fracture Fracture F U R N I T U R E Furniture F U T U R E Future G E S T U R E Gesture L E C T U R E Lecture F A T U R E F A T U R E F A T U R E Literature Literature M O I S T U R E M O I S T U R E Moisture M A N U F C F A C T U R E M A N U F C F A C T U R E P O S T U R E Posture Posture E P I C T U R E Picture S C R I P T U R E Scripture Scripture के बाद S I G N A T U R E Signature S T U R E S T U R E Structure T O R T U R E Torture V A N T U R E Venture C A N T U R E Century Century C O N B U S T I U N Combustion Combustion C O N G E S T I U N Congestion D I G E S T I U N Digestion E X H A U S T I U N Exhaustion Q U E S T I U N Question Su W G E S T I U N Suggestion Friends इन सभी में T का उच्चन चाव होगा है और यदी चा के लिए यदी T I O N का उच्चन जादा तर श्राव होता है लेकिन T I O N के पहले S आ जाता है तो T I O N में T का उच्चन चाव होता है T I O N को यदी इसके पहले S आता है तो इसको च्चन पड़ा जाता है दोस्तो अब मैं आपको बताता हूँ उच्चन S का यदी S के उच्चन के लिए T का उच्चन C A U T I O U S कौशश N U T R I T I O U S नूच्चन C A U T I O N कौशशन N A T I O N नशन C U O T I E N T कौशशन N U P T I A L नफशल P R T I A L नफ़ी पार्शल M A R T I A L मार्शल T H के दो उच्चन था और दा इन दोनों उच्चाणों में सामन अंतर इस प्रकार है T H के उपरांद E हो तो T H का उच्चन आम तोर पर दा होता है और अन जगे पर T H का उच्चन था होता है T H का उच्चन था और था होता है A U T H O R आथर B E वैनित व February बाथ लाथ लाथ ग्ष अर्थ अर्थ नñoff ओथ पात अर्थ ब्रीचँ breath, health, length, wealth, growth, filthy, lengthy, lethal, myth, mythical, pity. theme, theory, theorem, thing, thunder, thunder, th, da, another, brother, father, further, ladder, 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 other, rather, breath, cloth, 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 clothing, fathom, theme, thee, thine, gathering, this, thou, worthy. music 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 music